आज होली थी और हमने सोचा क्यों ना हम Bhaderwah में एंजॉय करें और मैं और मेरे साथी साथ में थे और हमने सोचा क्यों ना यहाँ पर Bhaderwah में आकर इस जगह को दिखाएँ जहाँ पर टूरिस्ट आते हैं घूमने के लिए और बहुत सारे लोग जो हैं यहाँ पर कंपनी के लोग भी हैं जो लगातार इस रोड को जो है साफ़ कर रहे हैं और तस्वीरें देख सकते हैं। जहाँ पर इनकी मशीनें वगैरह रुकी हुई हैं और इनसे पूछेंगे भी कहाँ तक इन्होंने रोड वगैरह साफ़ की है और इसके बाद जो है लोकल लोग हैं यहाँ के, इन्हीं से पूछेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये रोड कहाँ तक जो है साफ़ हुई है, क्योंकि यहीं से जो है बनी बसोली के लिए भी निकला जाता है। यानी आप यहाँ से अगर निकलेंगे Bhaderwah से होकर तो यहाँ से जो है कठुआ वगैरह लखनपुर जो है इसी रोड से होकर निकलेंगे। चलिए इनसे बात करते हैं और पूरी जानकारी लेते हैं। सर क्या कहना चाहेंगे, इतनी खूबसूरती और आसपास जो है बर्फ़ से होते हुए जो है गाड़ियाँ यहाँ से निकलती हैं, कैसा इस मोमेंट को एंजॉय करते हैं आप?
बहुत अच्छा एंजॉयमेंट करते हैं।
सर क्या कहना चाहेंगे, मतलब Bhaderwah जिस तरह से जाना जाता है कि स्वर्ग, और कहीं ना कहीं खुशी भी होती है हर किसी को कि Bhaderwah आकर और इस चीज़ के दिखाने के बाद जो है और इस मार्च के महीने में भी अभी भी जो है बर्फ़ जो है पाँच से छः फुट जो है ऊपर तक यहाँ पे पड़ी हुई है।
इस बर्फ़ को निकलने में तो अभी काफ़ी टाइम लगेगा, लेकिन रोड जल्द से जल्द खाली हो जाएगी, क्योंकि ये जो ग्रिफ कंपनी है तो ये लगी हुई है, तो बर्फ़ भी ज़्यादा है, मशीनें भी थोड़ी प्रोग्रेस कम निकालती हैं इस ज़्यादा बर्फ़ में, तो थोड़ा मुश्किल है इनके लिए भी, लेकिन उम्मीद करते हैं पंद्रह दिन दिनों तक ये गुल्ली डंडा तक ये रोड तकरीबन क्लियर हो जाएगी। तो बाकी अगर मौसम ठीक रहा तो, लेकिन अब मौसम भी इस मार्च के आखिरी हफ्ते में मौसम की भी ख़राब रहता है, तो मौसम अगर ठीक रहा तो उम्मीद करते हैं बहुत जल्द ये रोड खाली हो जाएगी। बाकी रहा।
यानी आप मेरे बिल्कुल साथ में देख सकते हैं जिस तरह से उन्होंने बताया कि पंद्रह दिन के अंदर जो है ये रोड जो है बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। लेकिन हमारी गाड़ी भी यहाँ तक पहुँचने के बाद जो है हम यहाँ पर रुके, यहाँ पर मशीनें वगैरह इनकी लगी। चलिए कंपनी के कुछ लोग हैं। सर कहाँ से हैं आप?
मैं हूँ <clears throat> मैं हूँ आंध्र प्रदेश से।
सर आंध्र प्रदेश से हैं। कितने समय से आप लगातार जो है रोड को क्लियर कर रहे हैं?
नहीं मैं नहीं मैं ये क्लियर करने के लिए नहीं हूँ, मैं रोड बनाने के लिए आया हूँ आपका Bhaderwah मतलब ये वाला।
अच्छा,
तो हम लोग वैसे घूमने के लिए आए हैं।
घूमने के लिए आए।
हाँ तो लेकिन
तो क्या कहना चाहेंगे इस नज़ारे को देखने के बाद अपने लोगों को जो आंध्र प्रदेश के लोग हैं?
नहीं ऐसा है कि मतलब मैं ऐसा खूबसूरती कभी देखा ही नहीं है। ऐसा खूबसूरती कभी देखा ही नहीं है। मतलब इतना दिल खुश है कि क्या बोलूँ मैं आपको, बोल नहीं पा रहा हूँ, मेरा मन से जो आ रहा है। तो हम आंध्र प्रदेश से है तो कभी नहीं बर्फ़ देखे हम लोग का उधर होता ही नहीं है बर्फ़। तो हम इधर बर्फ़ देख के बहुत खुश हुआ और फैमिली के साथ अभी भी वीडियो कॉल में हैं हम लोग। तो उनको दिखा रहे हैं कि बर्फ़ है, वो लोग बोल रहे हैं कि कश्मीरी देखने आना है उनको। तो उनको बोल रहा हूँ कि आ जाओ, हम घुमाएँगे। तो हमको घूम के इतना अच्छा लगा, बहुत ही बढ़िया लगा। मतलब मैं इसको ना, मैं एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूँ कि
कश्मीर अलग नाम से जाना जाता है और Bhaderwah जो है बद
अच्छा Bhaderwah हाँ, नहीं कश्मीर कश्मीर देखिए, कश्मीर तो मैं देखा ही नहीं हूँ। मैं आया हूँ जम्मू जम्मू से डोडा डोडा से Bhaderwah. Bhaderwah मैंने अभी चौथा विजिट है मेरा। चौथा विजिट है और मैंने नाइट में भी आया, बारह बजे रात में भी आया, मैं देखना चाहता था कि रात में कैसे लगते हैं।
अच्छा अभी जब आप अपने फैमिली को दिखा रहे हैं और क्या आप बता रहे हैं कि हमने भी आना है क्या चीज़ किस तरह की मूवमेंट है?
उनको आना है, बर्फ़ देखना है, वो लोग चाहते हैं कि मेरे बर्फ़ में खेलना है, बच्चे लोग हैं अभी वीडियो में है तो आप वीडियो दिखाना चाहते हैं तो दिखा सकते हैं।
चलिए वीडियो दिखा देंगे इनके बच्चे को जो वीडियो कॉल पे हैं और साफ तौर पे आप देख सकते हैं मैं कैमरामैन को बताऊं थोड़ा दिखाने की कोशिश करें। आप
వీళ్ళతో మాట్లాడండి ఒకసారి మీరు ఎప్పుడు వస్తారని అడుగుతున్నారు వీళ్ళు. प्रॉब्लम है, ठीक है ठीक है, हाँ हाँ ठीक है ठीक है, बोलिए हम्म, बोलिए।
चलिए सर आप ही बता आप ही बता दीजिए आप ही बता दीजिए बता दीजिए।
हम्म, हम्म, बोलिए।
मतलब कि जब आपकी फैमिली ये सारी मूवमेंट देख रही है मतलब इतना एंजॉय जहाँ पर बर्फ़ पड़ी हुई है और आप दिखा रहे हैं तो मन तो हर किसी का बोलता है कि नहीं यार हमने बर्फ़ में आना है और खेलना कूदना है या जो भी चीज़ें करनी है वो करनी है।
हम्म, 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 वो तो मैं कर लिया हूँ ऑलरेडी, आप तो थोड़ा लेट है। <laughs> मैं ऑलरेडी आके दो दो घंटा हो गया।
अच्छा।
मैं पूरा मतलब मज़ा लिया और फैमिली से वीडियो कॉल किया, फैमिली को दिखाया, बोला कश्मीर मतलब आप बोल रहे हैं ना Bhaderwah, Bhaderwah ऐसा है।
हाँ।
और मैंने आज का प्रोग्राम था मेरे को उधर किश्तवाड़ का आगे जाने का था और पत्नी टॉप जाने का था, लेकिन मैंने मना किया, बोला मेरे को Bhaderwah जाना है।
अच्छा।
मैं Bhaderwah चार बार आए और चार बार मैंने ऐसा मज़ा लिया, तो Bhaderwah में मेरा मज़ा जो है ना वो कहीं नहीं मिला मेरे को ज़िंदगी में।
सर ये आंध्र प्रदेश से आए हैं और आप Bhaderwah के रहने वाले हैं मतलब कि अपने फैमिली से भी बात कर रहे हैं और वीडियो कॉल पे दिखा रहे हैं पूरा नज़ारा यहाँ का और आ, क्या कहना चाहेंगे बाकी सारे लोगों के लिए पूरे देशवासी?
मैं पूरे देशवासियों से यही अपील करता हूँ कि जैसे हमारे प्यारे हिंदुस्तान का
అమ్మ మీది రావట్లేదా వాయిస్?
जैसे हमारे पूरे प्यारे हिंदुस्तान का ये स्वर्ग कश्मीर कहते हैं, तो वैसे ही जम्मू डिवीज़न का स्वर्ग ये Bhaderwah है। ये Bhaderwah एक छोटी जैसी वैली है, लेकिन इसमें तमाम मज़ाहिब बा इत्तेफाक से रहते हैं। आज जैसे होली का त्यौहार है, मैं एक मुस्लिम हूँ, लेकिन हम भी होली का त्यौहार एंजॉय कर रहे हैं। तो हमारे यहाँ पर हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई कोई भेदभाव नहीं है, सब आपस में मिलजुल कर रहते हैं और बहुत अच्छे से ज़िंदगी गुजार रहे हैं।
तो
आपने कहा कि पूरे इंजॉय से रहते हैं और भाईचारा हमारा जो है पैगाम देता है पूरे देश को कि किस तरह का भाईचारा हम लोगों का। और जिस तरह से आपने बताया कि यहाँ पर आना चाहिए हर किसी को और Bhaderwah को कहीं ना कहीं आगे हाई लेवल तक जो है पहुँचाना चाहिए।
ये तो हमारी भी इच्छा है एक कि हमारे Bhaderwah को टूरिस्ट मैप पर दिखाया जाए, ताकि पूरे हमारे हिंदुस्तान से ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ एंजॉयमेंट के लिए आएँ।
चलिए, एक तरफ आपने जिस तरह से इनसे बात की और ये जो है Bhaderwah के रहने वाले हैं और दूसरे भाई साहब जो हैं आंध्र प्रदेश के रहने वाले हैं। चलिए, हमारे साथी हैं और इनसे बात करते हैं। सर, होली का रंग जो है हम सब ने लगाया है और जो माहौल सा बना है, जो खुशियों का माहौल काफ़ी समय के बाद आया हुआ है, तो क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि इस तरह का माहौल जो है दो सालों से लगातार जिस तरह से कोरोना वायरस की वजह से हो या फिर 370 टूटने के बाद हो, तो कभी कमी एंजॉय किया गया। अभी हम जिस जगह पे हैं और क्या कहना चाहेंगे?
अ, पहले तो आपको मैं धन्यवाद करूंगा कि आप यहाँ पे कवरेज करने आए हैं। तो बता दें कि जो कोविड का पीरियड था या 370 टूटने के बाद जो भी माहौल बना रहा, उसके बाद जो आज अ, ये सिचुएशन जो आज हमें देखने के लिए मिल रही है, तो काफ़ी मज़ा आ रहा है, एंजॉय कर रहे हैं। और आज होली का त्यौहार जो है ना, हमने बहुत इंजॉय किया, बहुत ज़्यादा। आज हमारे Bhaderwah सिटी में हांडी भी फोड़ी गई, तो काफ़ी अच्छी रैली निकली हुई थी बैंड बाजे से, मतलब काफ़ी ज़्यादा इंजॉय किया हमने।
आपने कहा कि खुशियों का माहौल है और क्या पैगाम देना चाहते हैं पूरे देशवासियों को इस समय पे, क्योंकि होली वाला दिन है और हर कोई चाहता है कि एंजॉय करें Bhaderwah आकर, ताकि आने वाले समय में हर कोई यहाँ पर Bhaderwah में आने, घूमने आने।
जी बिल्कुल। जी, पहले तो मैं पहले सभी देशवासियों को ये बोलो, बोल रहा हूँ कि अ, खुश रहो और खुश रहने दो। एक तो ये सबसे बड़ी बात ये है कि अ, जो आज स्थिति बनी हुई है पूरे देश की, तो इसमें तो ये जो नई होली है, तो जैसे रोली, होली के रंग बिरंगे जो कलर्स हैं, ऐसे ही सबकी जो ज़िंदगी है वैसी बनी रहे, कलरफुल रहे। और दूसरा जो रहा बात ये हमारा टूरिस्ट को लेके, तो सबको मैं पूरे देशवासियों को या फॉरेनर्स को मोस्ट वेलकम करूंगा यहाँ पे आने के लिए, ताकि वो आए और Bhaderwah को देखें कि Bhaderwah भी एक ऐसी जगह है जहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं देखने के लिए, चाहे वो आप पहाड़ देखिए या अभी ग्रीनरी देखिए, और मेजर जो चीज़ें हैं हमारे यहाँ पे तीर्थ स्थल जो हैं बहुत सारे हैं, उनको आके देखिए, आपको बहुत सारे नज़ारे मिलेंगे Bhaderwah में।
अभी रोड जो है ये सरतल जहाँ से निकल रही है, सरतल से होकर गुलडंडा से होकर बनी बसोली या कठुआ को कनेक्ट करती है, तो क्या लगता है कहाँ तक और कितने जल्दी जो है कंपनी जो इसको क्लियर कर देगी, क्योंकि ब्लैक टॉप जो है बिल्कुल सही तरीके से हो चुका है।
ये जैसे कि अभी गुलडंडा तक रोड साफ़ हो चुकी है, या आगे भी मेरे को लगता है गुलडंडा तक हम गए थे तो रोड ये बिल्कुल साफ़ है, तो आगे भी हो सकता है, आगे तो हम चले नहीं क्योंकि मशीनें जो हैं बीच रास्ते में लगाई हुई हैं, पता नहीं है, मगर मेरे को लगता है दो हफ्ते के अंदर ये फिर क्लियर हो जाएगा अगर मौसम ठीक रहा तो।
चलिए जिस तरह से अनिल है और जिस तरह से हमारे साथी एक और हमें यहाँ पर आंध्र प्रदेश के मिले हैं और इन्होंने कहा कि किस तरह की मूवमेंट यहाँ पे सब लोग एंजॉय कर रहे हैं। चलिए ये वीडियो कॉल पे हैं और क्या कहना चाहेंगे इनसे ही पूछते हैं।
हाँ అమ్మా అమ్ము అమ్ము చెప్పమ్మా।
थोड़ा सा बताएँ।
हाँ जी हमारे भैया वहाँ पर रहते हैं और उन्होंने बोला कि वहाँ की मतलब क्लाइमेट बहुत अ, बर्फ भी रहता है बहुत अ, खूबसूरत रहता है। सो हम भी एक्साइटेड है हम भी देखने आना चाहते हैं।
नहीं, अभी जब आपको यहाँ पर बर्फ़ वगैरह दिखी और सारी चीज़ें दिखी, आपके भैया यहाँ पे दिखा रहे हैं तो कैसा लगता है? पहले आपने इस तरह की मूवमेंट देखी है, इस तरह का नेचर देखा है आपने किसी पहाड़ी पे जाकर?
अ, नहीं नहीं हमारे यहाँ आंध्र प्रदेश में ऐसा बर्फ तो नहीं होता है। अ, तो ये हमारी पहली बार है ऐसा ऐसा सीनरी देखना तो हमको बहुत अच्छा लगा।
चलिए, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये भैया जो हैं आंध्र प्रदेश के हैं, जो लगातार अपनी फैमिली से बात कर रहे हैं, अपने भाइयों या अपने फैमिली से बात कर रहे हैं और लगातार दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। और जिस जगह पे हम खड़े हैं और लगातार जो है यहाँ पर बाहर के ये सब लोग जो है यहाँ पर एंजॉय करने आ रहे हैं और जगह जगह बर्फ़ पड़ रही है और जम्मू कश्मीर और Bhaderwah जिस तरह से जाना जाता है और Bhaderwah के लिए काफ़ी बार यहाँ के लोगों ने जो है डिमांड भी की है। देखिए, ये बाहर के सब लोग हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे?
हेलो सर सर बहुत अच्छा हमें लग रहा है यहाँ पे आके। मैं जालंधर डिस्ट्रिक्ट पंजाब से आया हूँ यहाँ पे स्पेशली घूमने के लिए।
पंजाबी तो ऐसे तो मौज में ही रहते हैं और आज होली वाला दिन है तो क्या कहना चाहेंगे?
सर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे घूमने के लिए। मैंने अपनी ज़िंदगी में ये फर्स्ट फर्स्ट बार ऐसी मोमेंट देखी है कि मेरा दिल बिल्कुल खुश है यहाँ पे आके। बहुत खुश हूँ मैं यहाँ पे।
अभी तो आम आदमी पार्टी जो है पूरे पंजाब में छाई हुई है मतलब अब मुख्यमंत्री भी जो है वहाँ के आम आदमी पार्टी के होंगे। तो क्या कहना चाहेंगे कि Bhaderwah के बारे में स्पेशल ना कि डोडा की बात बताऊँ और Bhaderwah के बारे में जहाँ पर इतनी खूबसूरती हो, ये जिस रोड पे हम खड़े हैं इसी रोड से होकर खुटुआ या लखनपुर से होकर हम जो है पंजाब जा सकते हैं।
सर मैं तो कह रहा हूँ कि ये जो पंजाब के हमारे मुख्यमंत्री बने हैं श्री भगवंत सरदार भगवंत मान जी, मैं उनको एक बेनती करना चाहूँगा कि आप प्लीज़ <clears throat> पंजाब में लोगों को इस चीज़ की वो करें, कोई भी कोई अपनी दें, अवेयरनेस दें कि वो यहाँ पे जम्मू में आएँ और घूमें।
अवेयरनेस
ये जो लोकेशन है इतनी अच्छी लोकेशन है, एक कुदरत का करिश्मा है, इसको घूमें और ज़रूर अपनी ज़िंदगी में हर बंदा एक बार इस चीज़ को ज़रूर देखे, क्योंकि मेरा मेरा मन यहाँ पे आके बहुत खुश है सर, मैं बहुत खुश हूँ यहाँ पे आके।
अगर ऐसे अगर कोई भी पंजाबी आता है तो हर किसी के मन में होता है कि गाना गुनगुनाएगा, तो ऐसी जैसी जगह पे आकर अगर मस्त होकर अकेले में कोई गाना गुनगुनाना हो तो क्या गाना गुनगुनाए?
सॉरी सर, मैं <laughs> कोई गाना नहीं गुनगुना सकता, मगर मेरा दिल बिल्कुल खुश है यहाँ पे आके, बहुत खुश हूँ मैं यहाँ पे आके।
मेरा मन बिल्कुल संतुष्ट हो गया यहाँ पे आके।
बाकी पंजाबियों के लिए क्या कहेंगे?
मैं तो हर एक पंजाबी को कहूँगा कि ये जगह आप ज़रूर घूमिए Bhaderwah के इस लोकेशन पे आप एक बार आके ज़रूर घूमें, आपका मन जो है बिल्कुल संतुष्ट हो जाएगा।
इनसे और बात भी करेंगे, लेकिन एक और भाई साहब हैं हमारे साथ। सर, कहाँ से आप?
हम बिहार से हैं।
बिहार से। बिहारी जो है बहुत दूर तक है, हमारे बहुत बड़े बड़े एंकर भी हैं, चाहे वो आज तक से लेकर हों या फिर बहुत बड़ी बड़ी प्लेटफॉर्म पे जो है जा पहुँचे। तो जिस जगह पे आप आए हैं, पहली बार आए हैं या इससे पहले भी?
नहीं, पहली बार आए हैं।
तो क्या कहना चाहेंगे?
यहाँ का बहुत अच्छा लगा हमें ये Bhaderwah लोकेशन बहुत ही अच्छा लगा और मुझे बहुत पसंद आया और मैं लोगों से कहता हूँ कि वो आ कर के इधर घूमें, वो आ कर के घूम करके जाएँ, एंजॉय करें।
अभी कितने समय आप अभी यहाँ पे रुकने वाले हैं?
और बस हमारा हो गया, हम लोग पिछले दो घंटे से यहाँ पे रुके हुए हैं।
बस आ, मन खुश हो गया।
मन खुश हो गया और भी जो लोकेशन जाना चाह रहे हैं, इसके लिए हम लोग सोच रहे हैं हम जाएँ।
चलिए, जिस तरह से कंपनी जो है लगातार यहाँ पे काम कर रही है और ये भाई साहब जो हैं पंजाब से हैं और जिन्होंने बहुत सारी खूबसूरत बातें भी कही। सर, अभी आगे तक कहाँ तक आप पैदल गए थे?
सर हम इसे मिनिमम एक किलोमीटर आगे तक जाके घूम आए हैं, बहुत अच्छी लोकेशन है ये। और मैं तो कहता हूँ कि जो भी बंदा यहाँ पीछे से घूम के वापस जा रहा है <clears throat> उसे आगे जाना चाहिए। जो आगे कुदरत की इतनी खूबसूरत करिश्मा है वो देखना चाहिए घूम फिर के, बहुत अच्छी लोकेशन है ये।
ठंड भी काफ़ी है, मतलब जहाँ पे बर्फ़ हो तो माइनस में टेम्परेचर होता है।
नहीं फ़िलहाल तो सर अभी ठंड जो ठीक है हमारे पंजाब के अकॉर्डिंग ठीक है, अभी हम नॉर्मल कपड़े पहन के घूम रहे हैं, मगर लोकेशन अच्छी है सर।
मतलब आप दोबारा गर्मियों के टाइम पे यहाँ पर आएंगे?
मैं सर मेरा प्लान है, मैंने अभी अपनी फैमिली को वीडियो कॉलिंग की है कि मैं अपनी फैमिली को लेके यहाँ पे घूमने आऊँगा, बहुत अच्छी लोकेशन लगी मुझे।
जिस तरह से मैंने आपको पहले भी बताया और आपने अपील भी की कि जो हमारे मुख्यमंत्री बनने वाले हैं, बन गए हैं, मतलब कि भगवंत मान, और काफ़ी कॉमेडियन है, ठीक है ना, फिल्मों में काम कर चुके हैं और आम आदमी पार्टी जो है, आपने देखा होगा कि जहाँ पर बिजली मुफ्त या पानी मुफ्त, तो कितने संतुष्ट हैं आप?
बन गए हैं। हम्म हम्म। हाँ जी हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। नहीं नहीं सर अभी तो चलो आम आदमी पार्टी की सरकार आई है, हमारे पंजाब की ने जो भी है एकदम <clears throat> जो पलटा पलट कर दिया है पूरा, जो था वो अपना उसका कि एकदम ही पलट दिया है सारा। पंजाब सरकार में अब जो आम आदमी की सरकार आ गई है तो हमें तो पूरी उम्मीद है कि अब पंजाब में बढ़िया सा हर एक चीज़ फैसिलिटी बढ़िया मिलेगी हमें।
आपने खुद देखा होगा कि हमने जो है आपको Bhaderwah के लोग भी दिखाए और आंध्र प्रदेश की और बिहार के और साथ में पंजाब के, और ये खूबसूरत नज़ारा जहाँ पे देवदार वगैरह और बहुत सारी खूबसूरती जहाँ पर लगातार हमारे साथी जो है अनिल जो है दिखाने की कोशिश भी कर रहे हैं। और इन दोनों से जो है हम थोड़ी सी बात करेंगे, क्योंकि एक तरफ ये कह रहे हैं कि अब मैं अपनी फैमिली को लेके आऊँगा और जब हम वीडियो जो है अपने चैनल पे पोस्ट करेंगे तो सर शेयर तो आप करेंगे, ठीक है ना? अब आपको बता देंगे कौन से चैनल में आ रहा है ये सारी चीज़।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल
तो बाकी सारे जब लोगों को आप बताएँगे उनको भी लेके लेने का।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल। मैं हर एक को सजेस्ट करूँगा, जो भी पंजाबी है, जो मेरे फ्रेंड सर्कल में है, जो मेरे रिलेशन में है, मैं हर एक को यही सजेस्ट करूँगा कि आप प्लीज़ एक बार ये जो Bhaderwah लोकेशन है इसको घूमें, इसका नज़ारा लें।
अनिल को मैं बताना चाहूँ थोड़ा पास में आकर अनिल को भी दिखाना चाहूँगा यहाँ पर, क्योंकि लगातार अनिल जो है यहाँ पर चप्पल में आए हुए हैं और काफ़ी मज़े ले रहे हैं। अनिल, ठंड नहीं लगती है?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं लगती है ठंड, क्योंकि हम यहाँ के लोकल ही हैं, उतनी ठंड तो हमें लगती नहीं है, क्योंकि अब मौसम तो चेंज हो चुका है, अब ठंड का कोई कोई हमारे लिए उतना ख़ास नहीं है।
क्यों? तो मतलब जो बाहर के लोग आए तो उनके लिए क्या कहना चाहेंगे, कपड़े वगैरह साथ में?
जी, अभी तो जो बाहर के लोग हैं तो उनको मैं यही बताना चाहूँगा कि ज़्यादा नहीं तो अपनी एक स्वेटर और जैकेट तो ज़रूरी साथ में रखें, ताकि कहीं अगर बारिश हो गई तो फिर ठंड बड़ी ज़्यादा होती है। ये ऐसा ये ऐसी जगह है कि अगर जून जुलाई में भी अगर बारिश होगी तो यहाँ पे स्वेटर जैकेट लगानी पड़ती है।
लास्ट में क्या कहेंगे आप?
सर मैं तो <clears throat> last में यही करूँ कहूँगा कि आपके चैनल के थ्रू मैं हर एक पंजाबी को, हर एक आउट ऑफ स्टेट को यही बोलना चाहूँगा, जो भी लोग हैं, कि प्लीज़ एक बार आप Bhaderwah डिस्ट्रिक्ट को घूमें और यहाँ का नज़ारा लें।
चलिए, ये सब लोग जो है जिस तरह से ये भाई साहब जो है लगातार बात कर रहे हैं और ये सामने की तस्वीरें जहाँ पर हम आगे की तरफ जो है जा रहे हैं और यहीं से जो है बर्फ़ जो है यहाँ से गाड़ी निकलना बहुत मुश्किल है, क्योंकि अभी लगातार कंपनी जो है काम कर रही है और कुछ समय के बाद जो है लगातार ठीक हो जाएगी ये सारी चीज़ें और आगे तक लेके जाऊँगा। और जिस तरह से भाई आइए और बात कर रहे हैं। चलिए, हमें आंध्र प्रदेश की भाषा तो समझ नहीं आती है, मुँह ने जो है इस तरह की चीज़ें दिखाई।
हाँ। वो तो बहुत अच्छा जगह है भाई। मैं मतलब मेरा मामा ने कॉल करता रहता है मुझे। वो बहुत अच्छा जगह है और अ, मैं उधर आना चाहता हूँ कभी भी। अ, अभी मेरे को टाइम नहीं टाइम मैनेजमेंट का प्रॉब्लम हो रहा है। पर अ, अगर चांस मिला तो मैं उधर आ जाऊँ।
इस तरह से उन्होंने बताया और कहीं ना कहीं हमारी यूटी जो गवर्नमेंट है, गवर्नर साहब को मैं कहना चाहूँगा कि कम से कम यहाँ के जो भी टूरिस्ट स्पॉट है उनको कहीं कहीं ना कहीं हाईलाइट करना चाहिए सही तरीके से। और जिस तरह समय पहले आपने खुद देखा था कि कहीं ना कहीं स्नो कल्चर भी यहाँ पर जो है ऑर्गेनाइज़ किया गया था और अनिल ही है यहाँ पर। अनिल, आपने क्या वो पार्टिसिपेट वगैरह किया था वो सारी चीज़ें?
जी बिल्कुल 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 पार्टिसिपेट किया था मैंने, और हमारे साथ जो जो हमारे कैमरामैन कुलदीप ठाकुर जी हैं, उन्होंने भी इंजॉय किया। साथ में हमारे जो अभी एंकर हैं हमारे विकास जी, इन्होंने भी काफ़ी इंजॉय किया साथ साथ में, क्योंकि हमारे जो सर्कल है, हम तीनों मिलके जब आए थे इंजॉय करने आए थे इतने दूर और कलर्स भी अपने साथ में लेके आए थे और हमने काफ़ी मज़ा किया, सिटी में तो मज़ा किया और इस पहाड़ पे आके भी हमने काफ़ी ज़्यादा मज़ा किया।
चलिए, बहुत खूब। और यहाँ के Bhaderwah की जो पहचान है उसको कहीं ना कहीं बना के रखना चाहिए और जो लोग इन लोगों की डिमांड है कि Bhaderwah डिस्ट्रिक्ट इनको मिलना चाहिए, वो डिज़र्व करता है। क्योंकि इसलिए डिज़र्व करता है क्योंकि कहीं ना कहीं जो यहाँ के लोकल लोगों को यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, यानी जॉब वगैरह मिलेगी, वो सारी चीज़ें मिलेंगी ताकि आने वाले समय में यहाँ के बच्चे जो है रोज़गार कमा सकें और साथ में इस एरिए को जो है सही तरीके से डेवलपमेंट कर सकें। और कुछ और कहना चाह रहे?
एक बात मैं बोलना चाहता हूँ। सर देखिए, मैं आंध्र प्रदेश से आया हूँ, तो यहाँ पे हम लोग रोड बना रहे हैं, तो रोड मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर, तो आपका रोड बनेगा, आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा, आपका ट्रैवलिंग्स जो है ना, जैसे फैक्ट्रीज आएगा, सब कुछ आएगा, मतलब आपका तरक्की, तरक्की अभी कश्मीर में बहुत ज़्यादा हो रही है। मतलब वो हम कोशिश कर रहे हैं कि तरक्की के लिए हम काम करें, तो हमारा मदद भी एकदम अच्छा मिल रहा है, यहाँ का लोग भी अच्छा हैं, तो हमको इतना मदद कर रहे हैं। तो हमारा ड्राइवर है, हमें हमको घूमने लाया, घुमाया, सब कुछ किया। मतलब हम आंध्र प्रदेश का है तो बहुत दूर की है, मतलब साउथ की है, साउथ की है, फिर इधर आया, हम लोग सोचते हैं कि यार उधर का लोग कैसे हैं, क्या है, हम लोग कैसे उधर रह पाएंगे क्या। तो इधर आने के बाद हम लोग को पता चला कि यार इधर का बंदे बहुत मस्त है, मतलब हम लोग को इतना ख्याल करते हैं। फिर आज की डेट में बंदा हमारा साथ इतना मदद करके हम लोग को ये सब कुछ दिखा रहे हैं, सब सब कुछ कर रहे हैं। मैं चाहता हूँ, मैं इधर आके ना, मेरा 2008 में मेरा इधर आना था, तो मैंने उस समय कुछ कारण की वजह से मैं आया नहीं था। अभी भी दुखी हूँ मैं, क्यों नहीं आ पाया, ठीक है। मतलब इधर आके इतना खुश हुआ, आप लोग, आप लोग भी है, मिले हैं, लेकिन ये कोई वर्ड्स नहीं है इसका बोलने का, मतलब कितना खुश हूँ मैं।
चलिए, इनके पास जो है जिस तरह से उन्होंने बताया कि मेरे पास वैसे कोई वर्ड नहीं है जिस तरह की मैं खूबसूरती बयां कर सकूं, लेकिन यहाँ पर आने के बाद जो है हर कोई जो है यहाँ से जाना जो है आ, मना कर देगा कि वो चाहेगा कि मैं रोज़ाना यहीं पे घूमता रहूं और मज़े लेता रहूं, ताकि यहाँ के लोग जिस तरह से इन्होंने बताया कि किस तरह के लोग हैं और किस तरह का माहौल है और आज होली का दिन था और हर कोई जो है एंजॉय कर रहे हैं। सबसे उम्मीद करेंगे शेयर ज़रूर करिए और आसपास की बर्फ़ जो है ज़रूर देखिए और अपनी गाड़ी लेकर बिल्कुल रोड जो है क्लियर होता हुआ नज़र आ रहा है। कंपनी जो है लगातार काम कर रही है और आने वाले 10 या 15 दिन के अंदर जो है जो जितनी भी यहाँ पर बर्फ़ है उसको कहीं ना कहीं क्लियर कर दिया जाएगा। फिलहाल देखते रहिए यूं Jammu Parivartan। मैं विकास मन्हास, डोडा।